तो कुछ दिन पहले मैंने MI Super Base Wireless Headphone की Unboxing वीडियो बनाई थी और उसके मैंने अपना First impression दिया था कि मुझे किस तरीके के headphone लगा है और उसके मैंने ये भी कहा था कि मैं इसको कुछ दिन use करूंगा उसके वाद एक proper review वीडियो जो है आप लोग लिए लेकर रहा हूंगा तो guys आज के वीडियो जो है होने वाली ये proper इसका review वीडियो क्योंकि इसको जो है मैं करीब 2 हफतों से use कर रहा हूं और जैसे कि आप पने title पड़ी लिया हुआ कि भाई बिल्कुल straight forward होके मैंने title लिखा है तो उसके क्या reason से क्यों मैंने ऐसा title इसके लिए use किया है उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूं ताकि आप लोगों की तरफ से मुझे support मिले है और मैं और भी अच्छे वीडियो जो है आप लोगे लेकर आता रहो तो सबसे पहले इस headphone के बारे में बात कर लेता है यानि कुछ अच्छे points जो भी मुझे इस headphone के लगे हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूं क्योंकि इस price ring में काफी अच्छे features जो है हमें दे देता है अब अगर सबसे बहले अगर बात करो इसके battery life की तो guys Xiaomi ने claim किया था कि 20 hours का battery backup जो है हमें इसमन मिलता है तो guys seriously बोलो तो 20 hours का तो बिल्कुल भी नहीं मिला है बट फिर भी like 15-16 hours तक ये आराम से दे देता है जब ये first time आया था तो इसको मैंने कम से कम 2-3 दिन तक चार्ज नहीं किया था और आराम से ये headphone मेरे को अच्छा battery life दे दिया था उसके बाद मैंने इसको चार्ज किया और तो करीब करीड़ से एक घंटे 45 मिर्ट के करीब जो है इसने charging time लगाया लेकिन उसके बाद इसने बैटरी वेकर आराम से 15-16 घंटे तक का दे दिया है जो कि काफी अच्छी बात है तो इसको जो है मैं around 80-90% volume पे ही इसको सुना है तो उस हिसाब से बैटरी लाइव इसकी का गया है पूरी तरीके से जो है आपको अच्छी finishing में मिल जाती है शाओमी ने जो है फिनिशिंग पे काफी जाता ध्यान दिया है अगर ध्यान दे तो भाई यहां पे आपको एरकप्स में भी जो है रैट से कलर के रिंग मिल जाती है और अगर बात करें सकी sound quality की तो इसमें जो है आपको 40 mm का dynamic driver मिल जाएगा और मेरा जो personal favorite feature इस headphone में लगा है वो इसकी sound quality ही लगी है क्योंकि इसको जब मैंने first time use किया था इसको सौरा था तो मैं बहुत ही ज़दे impressed हुआ था इसमें जो आपको bass मिलता है वो काफी अच्छा मिलता है कि इस price range में यह काफी बढ़िया bass आपको दे देता है तो अगर आप bass वाले song जादा सुनना पसंद करते तो यह headphone काफी अच्छा option है आपको इस price range में अब अगर बात करूँ कि भाई किस तरीके का बाकी का sound है like balance out है यह treble अगरे आपको कैसे मिलता है तो इस bass के अमामले में काफी बढ़िया है इसका नाम ही है मैं सुपर bass है तो bass दो काफी बढ़िया यह दे देता है लेकिन अगर बात को आपको balance song सुनना पसंदे like जिसमें आपको normal bass में ले normal treble में ले तो यह headphone आप लोगों के लिए नहीं है अब बात करते हैं इसके ऐसे features के बारे में जो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आए है और यह जो features है वो काफी जादा important होते हैं किसी भी Bluetooth device के लिए तो guys अगर मैं इस पहुच पार यह सामने वाले तक और अगर मैं बात करूँ music के टाइम पर है कि भाई इसको मैंने music के लिए भी यूज किया और आराम से headphone रखा उसके बार मैं इसको तो गूमा हूँ तो तब मुझे कोई ऐसा connection loss की दिक्कत नहीं हुए music एक भी बार break नहीं हुआ है लेकिन काफी जादा है इतने में तो भाई आपका काम ही लग जाएगा तो अगर आप gaming के लिए इसको पर्चेस करना चा रहा है तो यह इतना कोई अच्छा device निकल के भाह नहीं आया है लेकिन अच्छी बात यह है कि इसमें आपको Aux का support मिल जाता है तो आप gaming के टाइम पे जो है क इसवाइड फोन को आप करीब-करीब पास दस निटी बात इसको आप नहीं पहन सकते हो रेगूलर नहीं पहन सकते हो क्योंकि यह बहुत ही जादा टाइट आपको इसमें मिलता है अगर आप इसको हैड पे पैंते हो तो आपके कान भगरे में जो है धर्द होने लगता है या फिर इचिंग लगरे स्टार्ट होने लगती है तो इस तरीगी का इस्यूद हमें मुझे face करने को मिला है इसको करीब मैं दो हफते से use कर रहा हूँ मैंने इसको editing के लिए use किया normal music के लिए use किया 10 minute बाद ही जो है मेरे कान वगरे दुखने लगते या फिर मेरा सर दुखने लगता है या मुझे एक side का निकालना पड़ता है इस तरीके से adjust करना पड़ता है तो ये जो चीज है मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं आई है headphone का main मतलब भी comfortable होता है sound के मामले में अगर ये थोड़ा बहुत भी नीचे होता तो चल जाता या फिर connectivity के मामले में थोड़ा बहुत नीचे होता तो चल जाता सबसे important किसी भी headphone में होता है वो मेरे हसाब से comfortable होता है क्योंकि आपको जो है इतना बड़ा आप सर पर लगा के रखते हो तो comfortable आपको अच्छा खासाद देना चाहिए था लेकिन इस headphone ने बिलकुल भी ऐसा नहीं दिया है तो भाई comfortable के मामले में ये काफी जादा disappointing मुझे लगा है तो यह थे कुछ reason जो आप लोग को बताने बहुत ही जादा जरूरी थे क्योंकि आप लोग जो है मुझे बहुत जादा trust करते है तो उस basis पर मुझे आप लोग को जो है पूरी अच्छे तरीके से genuine reviews का देना था क्योंकि इस headphone को लेके बहुत से लोग interested है कि Xiaomi की तरफ से headphone है कम price में मिल रहा है तो भाई कम price में मिल रहा है इसका मतलब यह नहीं है कि हर चीज ही अच्छी होगी बाकि अगर मैं बात कुरूँ इसके overall की sound quality, battery life काफी बड़िया मुझे लगी है इस price range में कोई भी headphone नहीं दे रहा है अच्छा सब कुछ है बड़ी है build quality है, design वागे भी लेकिन इसका comfort जो है मुझे बिलकुल पसंद नहीं आया है और जो कि मेरे साब से हर headphone में important होता है तो कि कोई भी 10 मिट के लिए कोई भी headphone यूज नहीं करता है long time के लिए use करता है जब मैंने इसको first time use किया तो मुझे लगा कि या अभी first time है इसलिए ऐसा pain हो रहा है लेकिन regular इसको 2 अफ़ते तक use करने के बाद भी मुझे same result मिल रहा है तो इसका मतलब यह है कि भाई headphone में कि comfortable में कुछ न कुछ गड़बडी है तो इस वीडियो में सर्फ इतना ही है और मुझे आप लोग को एक और important update देना था वो यह कि हमारे चैनल का next giveaway जो होने वाला है वो काफी जल्दी होने वाला है तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर लीजे उसके साथ साथ notification के icon को भी press कर दीजे जाकि जब भी मैं giveaway की वीडियो अप लोग के लिए डालू तो आप लोग को notify हो सके तो आप easily participate कर पाए उसके साथ साथ जो भी हमारे previous giveaway winners थे उनके पास product पहुच चुका है जिसके बारे में मैं Instagram पे जो है update कर चुका हूँ अगर आपने मुझे Instagram पे follow नहीं किया है तो आप इस Instagram पे भी follow करीए उसकी भी link आपको description में मिल जाएगी मुझे आप वहाँ जाके DM कर सकते हैं अगर आपको कोई भी problem हो या आपको कोई भी question पूछना हो related to technology and gadgets तो आप वहाँ जाके मुझे पूछ सकते हैं तो guys मिलते हैं next video में तो तक के लिए bye bye take care and peace